हेलो एवरीवन, हम लोग Speedy railway GK का वीडियो सीरीज कर रहे हैं। इससे पहले के वीडियो में हम लोग कुछ टॉपिक्स को वीडियो बना चुके हैं। आज हम लोग railway speedy GK के नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। इससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम लोग Speedy railway GK का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक का वीडियो सीरीज कर रहे हैं। इससे पहले पार्ट फाइव वीडियो में हम लोग 2002 के क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे थे। आज इसका Part-6 वीडियो है। आज के वीडियो में हम लोग उसके आगे के क्वेश्चन को कंटिन्यू करेंगे। ये वीडियो सिर्फ आपके आने वाले रेलवे एग्जाम जैसे कि group d और NTPC के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रेलवे के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन श्योर है कि बहुत सारे आपके एग्जाम में रिपीट करेंगे। तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज सबसे पहले हम लोग आरआरबी महेंद्र घाट में 2002 में पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता 2500 ईस्वी पूर्व के पास थी, कब थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता 2500 ईसा पूर्व के पास थी। नेक्स्ट है, भारत का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वितीय था, कौन था? तो भारत का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वितीय था। नेक्स्ट है, अकबर का राजस्व मंत्री टोडरमल था, कौन था? तो अकबर का राजस्व मंत्री टोडरमल था। नेक्स्ट है, संसद द्वारा अनुमोदन होने पर भी राष्ट्रपति आपातकाल छः महीना तक लागू कर सकता है, कितना? तो राष्ट्रपति छः महीना तक आपातकाल लागू कर रख सकता है। नेक्स्ट है, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को किसको? तो संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय के पास है। नेक्स्ट है, जीका वायरस का वाहक एडिस मच्छर है, कौन? तो जीका वायरस का वाहक एडिस मच्छर है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में जल की मात्रा 80% होता है, कितना? तो मानव शरीर में जल की मात्रा 80% होता है। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि पिट्यूटरी ग्रंथि था, सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर है, कौन है? तो सबसे छोटी ग्रंथि है पिट्यूटरी ग्रंथि और सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर है। नेक्स्ट है, श्वेत रक्त कणिकाओं का निर्माण अस्थि मज्जा, लिम्फ नोड तथा प्लीहा में होता है, कहाँ? तो श्वेत रक्त कणिकाओं, कणिकाओं का निर्माण अस्थि मज्जा, लिम्फ नोड तथा प्लीहा में होता है। नेक्स्ट है, एयर इंडिया में विमान चालक बनने वाली पहली महिला सौदामिनी देशमुख है, कौन है? तो एयर इंडिया में विमान चालक बनने वाली पहली महिला सौदामिनी देशमुख है। नेक्स्ट है, हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8850 मीटर है, कितना है? 8850 मीटर है। नेक्स्ट है, भारत की सबसे लंबी नदी गंगा तथा चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र है, कौन? तो भारत की सबसे लंबी गंगा नदी है और सबसे चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र नदी है। नेक्स्ट है, वन महोत्सव की शुरुआत 1950 इसमें के एम मुंशी ने की थी। किसने? तो वन महोत्सव की शुरुआत 1950 में के एम मुंशी ने की थी। नेक्स्ट है अटकामा मरुस्थल दक्षिण अमेरिकी देशों देश चिली में अवस्थित है। कहाँ? तो अटकामा मरुस्थल दक्षिण अमेरिकी देश चिली में स्थित है। कहाँ? चिली में अवस्थित है। नेक्स्ट 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। किसको? तो 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। अब हम लोग आरआरबी कोलकाता में पूछे गए 2002 के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है इंसुलिन हार्मोन्स रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित करता है। किसका? तो इंसुलिन हार्मोन्स रक्त में ग्लूकोज, जिसको शर्करा भी बोलते हैं, उसकी मात्रा को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट है पृथ्वी के विषुवत रेखा पर सूर्य का प्रकाश सर्वदा समान होता है। कहाँ पर? तो पृथ्वी के विषुवत रेखा पर सूर्य का प्रकाश सर्वदा समान होता है, यानी कि हमेशा एक समान रहता है। नेक्स्ट, जब राष्ट्रपति उद्योगपति दोनों पर पद रिक्त हो तो भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता कौन? जब जब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों का पद खाली रिक्त हो तो भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता कौन? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट है साइलेंट वैली, जिसको मौन घाटी भी बोलते हैं, केरल में कहाँ है? तो साइलेंट घाटी केरल में है। नेक्स्ट है हुंडू प्रपात स्वर्ण रेखा नदी पर है। कहाँ? तो हुंडू प्रपात स्वर्ण रेखा नदी पर है और यह रांची में है। नेक्स्ट है यूनेस्को कलिंग पुरस्कार प्रदान करता कौन? तो यूनेस्को कलिंग पुरस्कार प्रदान करता है। नेक्स्ट है अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली पहली प्रथम महिला वेलेंटीना तेरेस्कोवा थी। कौन? तो वेलेंटीना तेरेस्कोवा थी। नेक्स्ट है असत्य फल अंडाशय एवं फूल के अन्य भाग से तथा सत्य फल केवल अंडाशय में उत्पन्न होता है। कहाँ? तो असत्य फल अंडाशय एवं फूल के अन्य भाग से तथा सत्य फल केवल अंडाशय से उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है गुप्त वंश साहित्यिक कृतियों के संरक्षण के लिए विख्यात था। किसके लिए? तो गुप्त वंश साहित्यिक कृतियों के संरक्षण के लिए विख्यात था। नेक्स्ट है डेमोटोलॉजी त्वचा एवं इसकी बीमारियों का अध्ययन किसका? तो डेमोटोलॉजी त्वचा एवं इसकी बीमारियों का अध्ययन है। नेक्स्ट है मदर टेरेसा विश्वविद्यालय कोडई कोडईकनाल तमिलनाडु में कहाँ? तो मदर टेरेसा विश्वविद्यालय कोडईकनाल में स्थित है। नेक्स्ट वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में कालीकट पहुंचा था। कब? तो वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में कालीकट पहुंचा था। नेक्स्ट है अल बरूनी मोहम्मद गजनी के शासनकाल में इतिहासकार था। कौन? तो अल बरूनी मोहम्मद गजनी के शासनकाल में इतिहासकार था। नेक्स्ट है पंडवानी छत्तीसगढ़ में प्राचीनतम लोक नृत्य है किसकी? तो पंडवानी छत्तीसगढ़ में प्रचलित लोक नृत्य है। नेक्स्ट है अष्टछाप के संस्थापक स्वामी विठलनाथ थे। कौन है? तो अष्टछाप के संस्थापक स्वामी विठलनाथ थे।
अब हम लोग आरआरबी गोरखपुर में 2002 में पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज आर्किमिडीज ने की थी। किसने? तो लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज आर्किमिडीज ने की थी। नेक्स्ट है भारत के किसी राज्य की राज्यपाल बनने की पहली महिला सरोजनी नायडू थी। कौन? तो भारत के किसी राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली महिला सरोजनी नायडू थी और वह उत्तर प्रदेश राज्य की राज्यपाल बनी थी। नेक्स्ट है वॉल स्ट्रीट न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क में स्थित स्टॉक एक्सचेंज है। कौन? तो वॉल स्ट्रीट न्यूयॉर्क में स्थित स्टॉक एक्सचेंज है। क्या है? स्टॉक एक्सचेंज है। नेक्स्ट है अलाउद्दीन खिलजी ने मूल्य नियंत्रण नीति सैनिकों के भले के लिए लागू की थी। किसके लिए? तो सैनिकों के भले के लिए लागू की थी। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट नेक्स्ट है भारतीय सिविल सर्विस आईसीएस लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय चालू हुआ था। कब? तो भारतीय सिविल सर्विस लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय चालू हुआ था। नेक्स्ट है रचना यामा के लिए महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। किसको? तो रचना यामा के लिए महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट है अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह थे। कौन? तो अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह थे। नेक्स्ट है महेश्वर अहिल्या बाई होलकर की राजधानी थी। किसकी? तो महेश्वर अहिल्या बाई होलकर की राजधानी थी। नेक्स्ट है शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि यकृत है। कौन? तो शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि यकृत है। नेक्स्ट है भा, गोवा भारत का पच्चीसवां राज्य है। कौन? तो गोवा भारत का पच्चीसवां राज्य है। नेक्स्ट ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना 1936 ईस्वी में हुई थी। कब? तो ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना 1936 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट आराम हराम है का नारा लाल जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। किसने? तो आराम हराम है का नारा जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। नेक्स्ट भारत में टेलीविज़न कार्यक्रम का प्रसारण उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। कब? तो भारत में टेलीविज़न कार्यक्रम का प्रसारण उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। नेक्स्ट है नोबेल पुरस्कार 1901 में आरंभ किए गए। कब? तो नोबेल पुरस्कार 1901 में आरंभ किए गए। नेक्स्ट है मनुस्मृति सबसे प्राचीनतम स्मृति है। कौन? तो मनुस्मृति सबसे पुरानी स्मृति है। नेक्स्ट वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। किसने? तो वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। नेक्स्ट संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 धर्म की स्वतंत्रता से संबंधित किससे? तो संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 धर्म की स्वतंत्रता से संबंधित है। अब हम लोग आरआरबी चंडीगढ़ में पूछे गए 2002 के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है प्राचीन भारत का महान विधि निर्माता मनु थे। कौन थे? तो प्राचीन भारत का महान विधि निर्माता मनु थे। कौन थे? मनु थे। नेक्स्ट है समुद्र पृथ्वी का लगभग इकहत्तर परसेंट है। कितना? तो समुद्र पृथ्वी का लगभग इकहत्तर परसेंट है। नेक्स्ट है रुपया का सिक्का भारत में पहली बार शेर शाह सूरी के शासनकाल में ढाला गया। कब? तो रुपया का सिक्का भारत में पहली बार शेर शाह सूरी, किसके? शेर शाह सूरी के शासनकाल में ढाला गया। नेक्स्ट पीत का स्रावन यकृत द्वारा होता है। किसके द्वारा? तो पीत का स्रावन यकृत के द्वारा होता है।
नेक्स्ट है, मानव शरीर से रक्तचाप एड्रिनल ग्लैंड द्वारा नियोजित होता है। किसके द्वारा? तो मानव शरीर से रक्तचाप एड्रिनल ग्लैंड द्वारा नियोजित होता है। नेक्स्ट, लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया मुद्रास्फीति कहलाती क्या कहलाती है? तो लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया मुद्रास्फीति कहलाती है। नेक्स्ट है, शिवाजी की माँ जीजाबाई थी कौन? तो शिवाजी की माँ जीजाबाई थी। नेक्स्ट है, नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का निवासी था किसका? तो नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का निवासी था। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी स्थानांतरित की थी किसने? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी स्थानांतरित की थी। नेक्स्ट है, हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की इकाई काटोसोम कहलाती क्या कहलाती है? तो हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की इकाई काटोसोम कहलाती है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में खून को शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहते क्या कहते हैं? तो मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहते क्या कहते हैं? डायलिसिस कहते हैं। नेक्स्ट है, हिस्टोलॉजी में ऊतकों का अध्ययन किया जाता है किसका? तो हिस्टोलॉजी में ऊतकों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, प्राचीन सांख्य दर्शन में कपिल मुनि का योगदान है किसका? तो प्राचीन सांख्य दर्शन में कपिल मुनि का योगदान है। नेक्स्ट है, मानसून का कारण हवाओं का मौसमी उत्क्रमण है क्या है? तो मानसून का कारण हवाओं का मौसमी उत्क्रमण है। नेक्स्ट है, पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान एक बटा इक्यासी कितना? तो पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान एक बटा इक्यासी है। नेक्स्ट है, सहारा मरुस्थल उत्तरी अफ्रीका में कहाँ? तो सहारा मरुस्थल उत्तरी अफ्रीका में है। नेक्स्ट है, पृथ्वी का औसत तापमान पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड है कितना? तो पृथ्वी का औसत तापमान पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड है। अब हम लोग प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें हम लोग जानेंगे कि कौन सा राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य किस राज्य में है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। इसमें एक साइड राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य का नाम दिया हुआ है और दूसरे साइड वह किस राज्य में है उसका राज्य का नाम दिया हुआ है। इसमें फर्स्ट जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में कहाँ? उत्तराखंड में है। नेक्स्ट कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में कहाँ है? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट मानस वन्य जीव अभ्यारण्य, तो मानस वन्य जीव अभ्यारण्य असम में है, कहाँ? असम में है। नेक्स्ट पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य, तो पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य केरल में है, कहाँ है? केरल में है। नेक्स्ट रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, तो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में, कहाँ है? राजस्थान में है। नेक्स्ट है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में है, कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है शिकारी देवी अभ्यारण्य, तो शिकारी देवी अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश में है, कहाँ? हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है, कहाँ है? असम में है। नेक्स्ट है केवलादेव घाना पक्षी विहार, तो केवलादेव घाना पक्षी विहार राजस्थान में है, कहाँ है? राजस्थान में है। नेक्स्ट गिर राष्ट्रीय उद्यान, तो गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है, कहाँ है? गुजरात में है। नेक्स्ट है बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, तो बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, कहाँ है? कर्नाटक में है।
नेक्स्ट है नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य, तो नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य गुजरात में, कहाँ है? गुजरात में। नेक्स्ट है नंद का कानन वन्य जीव अभ्यारण्य, तो नंद नंदन कानन वन्य जीव अभ्यारण्य उड़ीसा में, कहाँ है? उड़ीसा में। नेक्स्ट है दच्चीग्राम अभ्यारण्य, तो दच्चीग्राम अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में, कहाँ? जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, तो राजाजी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में, कहाँ? उत्तराखंड। नेक्स्ट है सिमलीपाल अभ्यारण्य, तो सिमलीपाल अभ्यारण्य उड़ीसा में, कहाँ है? सिमलीपाल अभ्यारण्य उड़ीसा में है। नेक्स्ट है मुदुमलाई अभ्यारण्य, तो मुदुमलाई अभ्यारण्य तमिलनाडु में, कहाँ है? तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है डाम्फा अभ्यारण्य, तो डाम्फा अभ्यारण्य मिजोरम में है, कहाँ? मिजोरम। नेक्स्ट है नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, तो नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, कहाँ? कर्नाटक। नेक्स्ट है सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान, तो सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल में, कहाँ? पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट है कीबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, तो कीबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर में, कहाँ है? मणिपुर में है। अब हम लोग प्रमुख नदियाँ, उद्गम एवं उसके मुहाना के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम लोग जानेंगे कि कौन से प्रमुख नदियों का उद्गम स्थान और मुहाना कहाँ कहाँ है। अब इसमें एक साइड यहाँ नदी का नाम दिया हुआ है, यहाँ पे उसका उद्गम स्थान का है और यहाँ पे उसका मुहाना का नाम दिया हुआ है। तो फर्स्ट सिंधु, तो इसका उद्गम स्थान है मानसरोवर झील, कहाँ है? मानसरोवर झील है। और इसका मुहाना कहाँ है? इसका मुहाना अरब सागर है। नेक्स्ट है नर्मदा, तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थान है अमरकंटक की पहाड़ी, कहाँ है? अमरकंटक की पहाड़ी। और इसका मुहाना कहाँ है? इसका मुहाना है खंभात की खाड़ी या खंभात की खाड़ी में जाकर गिरती है। नेक्स्ट ताप्ती, तो ताप्ती नदी का उद्गम स्थान है मुल्ताई जो कि मध्य प्रदेश में है और इसका मुहाना है खंभात की खाड़ी। नेक्स्ट है यमुना, यमुना नदी का उद्गम स्थान है यमुनोत्री ग्लेशियर, यानी कि यमुना नदी यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है और इसका मुहाना गंगा नदी में, यानी कि गंगा नदी में जाके मिलती है। नेक्स्ट है रामगंगा, तो रामगंगा नदी का उद्गम स्थान नैनीताल के निकट, कहाँ? नैनीताल के निकट, और इसका मुहाना है गंगा नदी। नेक्स्ट है गंडक, तो गंडक नदी का उद्गम स्थान है नेपाल और इसका मुहाना है गंगा नदी। नेक्स्ट है कोसी नदी, तो कोसी नदी का उद्गम स्थान है सप्तकोसी जो कि नेपाल में है, सप्तकोशी जो कि नेपाल में, और इसका मुहाना गंगा नदी में है। नेक्स्ट है सोन नदी, तो सोन नदी का उद्गम स्थान अमरकंटक की पहाड़ी, क्या है? अमरकंटक की पहाड़ी है और इसका मुहाना है गंगा नदी। नेक्स्ट है ब्रह्मपुत्र, तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थान है मानसरोवर झील या मानसरोवर झील से निकलती है और इसका मुहाना है बंगाल की खाड़ी, यानी क्या बंगाल की खाड़ी में मिलती है। नेक्स्ट है महानदी, तो महानदी का उद्गम स्थान है सिवाहा जो कि मध्य प्रदेश में है और इसका मुहाना है बंगाल की खाड़ी। नेक्स्ट है गोदावरी, तो गोदावरी नदी का उद्गम स्थान है मा, मासिक के निकट, किसके निकट? नासिक के निकट है और इसका मुहाना का इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में है।
नेक्स्ट कावेरी, तो कावेरी नदी का उद्गम स्थान है केर का कारा ब्रह्मगिरी पहाड़ी और इसका मुहाना है बंगाल की खाड़ी। नेक्स्ट गंगा, तो गंगा नदी का उद्गम स्थान है गंगोत्री ग्लेशियर और इसका मुहाना है बंगाल की खाड़ी। नेक्स्ट चंबल, तो चंबल नदी का उद्गम स्थान है जाना पाव पहाड़ी और इसका मुहाना है यमुना नदी। नेक्स्ट चिनाब, तो चिनाब नदी का उद्गम स्थान है बारालाचा दर्रे। कौन है? बारालाचा दर्रे है और इसका मुहाना है सिंधु नदी। नेक्स्ट झेलम, तो झेलम नदी का उद्गम स्थान है शेषनाग झील और इसका मुहाना है चिनाब नदी। नेक्स्ट रावी, तो रावी नदी का उद्गम स्थान है रोहतांग दर्रे और इसका मुहाना है चिनाब नदी। नेक्स्ट कृष्णा, तो कृष्णा नदी का उद्गम स्थान है महाबलेश्वर और इसका मुहाना है बंगाल की खाड़ी। नेक्स्ट है लूनी, तो लूनी नदी का उद्गम स्थान है नाग पहाड़ जो कि अरावली प्रदेश में है और यह इसका मुहाना है कच्छ की रन का है, कच्छ की रन है। नेक्स्ट है ब्यास, तो ब्यास नदी का उद्गम स्थान है रोहतांग दर्रा का है, रोहतांग दर्रा और इसका मुहाना सतलज नदी है। कौन है? सतलज नदी है। नेक्स्ट है सतलज, तो सतलज नदी का उद्गम स्थान है मानसरोवर झील, क्या है? मानसरोवर झील है और इसका मुहाना चिनाब नदी है। क्या है? चिनाब नदी। नेक्स्ट नील, तो नील नदी का उद्गम स्थान विक्टोरिया झील है। क्या है? विक्टोरिया झील है और इसका मुहाना भूमध्य सागर है। नेक्स्ट अमेजन, तो अमेजन नदी का उद्गम स्थान लेगो विलफेरो कहाँ है? लेगो विलफेरो और इसका मुहाना अटलांटिक महासागर है। कहाँ है? अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट है हवांगो, तो हवांगो नदी का उद्गम स्थान है क्यूनलून पर्वत। क्या है? क्यूनलून पर्वत है और इसका मुहाना है चिहिल खाड़ी। क्या है? चिहिल खाड़ी है। नेक्स्ट है डैन्यूब, तो डैन्यूब नदी का उद्गम स्थान ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत। कौन है? ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत है और इसका मुहाना काला सागर है। नेक्स्ट है बोल्गा, तो बोल्गा का उद्गम स्थान है सलडाई पठार। क्या है? सलडाई पठार है और इसका मुहाना है कैस्पियन सागर। नेक्स्ट है यांगसी, तो यांगसी नदी का उद्गम स्थान है तिब्बत का पठार और इसका मुहाना है चीन सागर। क्या है? चीन सागर। नेक्स्ट है कांगो, तो कांगो नदी का उद्गम स्थान है लुआलया। क्या है? लुआलया है और इसका मुहाना है अटलांटिक महासागर। कौन है? अटलांटिक महासागर है। अब हम लोग आरआरबी इलाहाबाद में 2002 में पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है पीसा का लीनिंग टावर इटली में स्थित है। कहाँ? तो पीसा का लीनिंग टावर इटली में स्थित है। नेक्स्ट है कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना लॉर्ड वेलेजली ने किया था। किसने? तो कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना लॉर्ड वेलेजली ने किया था। नेक्स्ट है राष्ट्रपति विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। कब? तो राष्ट्रपति विज्ञान विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट है संसद के दो अधिवेशन का समांतर छः माह से अधिक नहीं होना चाहिए। कितना? तो संसद के दो अधिवेशन का समानांतर छः महीना से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है मैला आंचल के लेखक फणीश्वर नाथ रेणु है। कौन है? तो मेला आंचल के लेखक फणीश्वर नाथ रेणु है। नेक्स्ट है, डोलडम निम्न दाब वाला क्षेत्र है। कौन? तो डोलडम निम्न दाब वाला क्षेत्र है। नेक्स्ट है, खेतरी तांबा के लिए प्रसिद्ध है। कहाँ? तो खेतरी जो कि राजस्थान में है, तांबा के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व शब्द फ्रांसीसी क्रांति से संबंध है किससे? तो स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व शब्द फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित है। नेक्स्ट है, दांते इटली के पुनर्जागरण काल के कवि थे। कौन? तो दांते इटली के पुनर्जागरण काल के कवि थे। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में भद्रबाहु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी। किससे? तो चंद्रगुप्त ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में भद्रबाहु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी। नेक्स्ट है, विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर और बुक्का थे। कौन? तो विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर और बुक्का थे। नेक्स्ट है, हनुमंत राव की सिफारिश का संबंध उर्वरक उद्योग से किससे? तो हनुमंत राव की सिफारिश का संबंध उर्वरक उद्योग से है। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से 1915 में लौटे कब? तो महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से 1915 में लौटे। नेक्स्ट है, तालीकोटा का युद्ध 1565 में हुआ था कब? तो तालीकोटा का युद्ध 1565 में हुआ था। नेक्स्ट है, हीलियम ईंधन तत्व नहीं है। कौन? तो हीलियम ईंधन का तत्व नहीं है। नेक्स्ट है, रेगिस्तान रेगिस्तानों के बादल निम्न आर्द्रता के कारण नहीं बरसते हैं। किसके कारण? तो निम्न आर्द्रता के कारण नहीं बरसते हैं। नेक्स्ट है, पेट्रोलियम, प्रोपेन और ब्यूटेन का जटिल मिश्रण होता है किसका? तो पेट्रोलियम, प्रोपेन और ब्यूटेन का जटिल मिश्रण होता है। अब हम लोग आरआरबी कोलकाता और भुवनेश्वर में 2002 में पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है, भारत की पहली महिला air vice marshal P Bandopadhyay कौन है? तो भारत की पहली महिला air vice marshal P Bandopadhyay है। नेक्स्ट है, डॉपलर प्रभाव ध्वनि से संबंधित है किससे? तो डॉपलर प्रभाव ध्वनि से संबंधित है। नेक्स्ट है, व्हाइट हॉल रोड में स्कॉटलैंड यार्ड का कार्यालय स्थित है किसका? तो स्कॉटलैंड यार्ड का कार्यालय स्थित है। नेक्स्ट है, फ्यूहरर की उपाधि हिटलर को दी गई थी किसको? तो फ्यूहरर की उपाधि हिटलर को दी गई थी। नेक्स्ट है, भारत पाक के बीच शिमला समझौता 1972 में हुआ था कब? तो भारत पाक के बीच शिमला समझौता 1972 में हुआ था। नेक्स्ट है, सारनाथ पिलर मौर्य कला की वस्तु का नमूना किसका? तो सारनाथ पिलर मौर्य कला की वस्तु कला का नमूना है। नेक्स्ट है, कानपुर से अठारह की क्रांति के नेता नाना साहब थे कौन? तो कानपुर से अठारह के क्रांति के नेता नाना साहब थे। नेक्स्ट है, अरावली पर्वतमाला पश्चिम में गुजरात से उत्तर में दिल्ली तक फैला हुआ है कहाँ? तो अरावली पर्वतमाला पश्चिम में गुजरात से उत्तर में दिल्ली तक फैला हुआ है। नेक्स्ट है, जेम्स बॉन्ड नामक प्रसिद्ध जासूसी कथा के रचनाकार इयान फ्लेमिंग थे। कौन थे? इयान फ्लेमिंग थे। नेक्स्ट है, वैक्स म्यूजियम लंदन में कहाँ? तो वैक्स म्यूजियम लंदन में है। नेक्स्ट है, पहले गोवा में पुर्तगालियों का शासन था कब? तो पहले गोवा में पुर्तगा पुर्तगालियों का शासन था।
नेक्स्ट है, प्रसिद्ध उपन्यास आधे अधूरे के लेखक मोहन राकेश कौन? तो प्रसिद्ध उपन्यास आधे अधूरे के लेखक मोहन राकेश है। नेक्स्ट है, प्रोटीन के निर्माण के लिए आधारभूत इकाई एमिनो अम्ल कौन है? तो प्रोटीन के निर्माण के लिए आधारभूत इकाई एमिनो अम्ल है। नेक्स्ट है, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है कहाँ? तो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी कौन? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। नेक्स्ट है, नारियल के भ्रूण को हम लोग खाते हैं, क्या कहते हैं? तो हम लोग नारियल के भ्रूण को खाते हैं। नेक्स्ट है, योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि है कौन? तो योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि है। अब हम लोग आरआरबी अहमदाबाद में 2002 में पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है, ग्रेगरी मेंडल द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा जाता है। कि क्या? तो ग्रेगरी मेंडल द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा जाता है, जिसको जेनेटिक्स भी कहते हैं। नेक्स्ट है, टॉर्नेडो का एक अति निम्न दाब का केंद्र क्या? तो टॉर्नेडो एक अति निम्न दाब का केंद्र है। नेक्स्ट है, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन इकहत्तर परसेंट है कितना? तो सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन इकहत्तर परसेंट है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल में सबसे छोटा राज्य गोवा है कौन? तो क्षेत्रफल में सबसे छोटा राज्य गोवा है। नेक्स्ट है, गोकक जलप्रपात कर्नाटक के बेलागावी जिले में घाट प्रभा नदी पर स्थित है। कौन सी नदी? तो घाट प्रभा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है, झूम कृषि का एक तरीका क्या है? तो झूम कृषि का एक तरीका है। नेक्स्ट है, सत्यफल केवल अंडाशय में से उत्पन्न होता है कहाँ? तो सत्यफल केवल अंडाशय से उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे कौन? तो भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। नेक्स्ट है, सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दिया था कब? तो सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दिया था। नेक्स्ट है, गदर पार्टी का मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को था कौन? तो गदर पार्टी का मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को था। नेक्स्ट है, निर्जलीकरण में शरीर से पानी का क्षय होता है किससे? तो निर्जलीकरण में शरीर से पानी का क्षय होता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आपातकाल की अधिकतम अवधि की कोई सीमा नहीं है किसकी? तो राष्ट्रीय आपातकाल की अधिकतम अवधि की कोई सीमा नहीं है। नेक्स्ट है, डॉक्टर एस राधाकृष्णन को राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न पुरस्कार मिला था किसको? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन को राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट है, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान हाथी के लिए प्रसिद्ध है किसके लिए? तो यह हाथी के लिए प्रसिद्ध है और बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है। कहाँ? कर्नाटक में है। नेक्स्ट, जब किसी पिंड की गति दोगुनी की जाती है तो उसका संवेग दोगुना हो जाता है कितना? तो जब किसी पिंड की गति को दोगुनी हो की जाती है तो उसका संवेग भी दोगुना हो जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में की गई थी कब? तो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट है, प्रकाश गति की तुलना में रेडियो तरंग अधिक होती है किसके? तो प्रकाश गति की तुलना में रेडियो तरंग अधिक होती है।
अब हम लोग आरआरबी अजमेर में पूछे गए 2002 के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है, एक किलो बाइट्स दस सौ चौबीस चौबीस बिट्स के बराबर होता है किसके? तो एक किलो बाइट्स में दस सौ चौबीस बिट्स होता है। नेक्स्ट है, दूषित जल को रासायनिक उपचार द्वारा शुद्ध किया जाता है किसके द्वारा? दूषित जल को रासायनिक उपचार द्वारा शुद्ध किया जाता है। नेक्स्ट है, आइजोल मिजोरम की राजधानी किसका? तो आइजोल मिजोरम की राजधानी है। नेक्स्ट है, ग्रेट ब्रिटेन द्वारा हांगकांग चीन को उन्नीस सौ संतानवे में लौटाया गया था। कब? तो ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन द्वारा हांगकांग को चीन को उन्नीस सौ संतानवे में लौटाया गया था। नेक्स्ट है, सूर्य और पृथ्वी के मध्य न्यूनतम दूरी तीन जनवरी को होती है। कब? तो सूर्य और पृथ्वी के मध्य न्यूनतम दूरी तीन जनवरी को होती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर औसत तापमान का बढ़ना ग्रीन हाउस प्रभाव का परिणाम है किसका? तो पृथ्वी पर औसत तापमान का बढ़ना ग्रीन हाउस प्रभाव का परिणाम है। नेक्स्ट है, बीजक कबीरदास की कृति थी किसकी? तो बीजक कबीरदास की कृति थी। नेक्स्ट, हिंदू स्वराज को महात्मा गांधी ने लिखा था किसको? तो हिंदू स्वराज को महात्मा गांधी ने लिखा था। नेक्स्ट, जब तालाब का बुलबुला सतह पर आता है तो उसका आकार बढ़ जाता है। क्या होता है? जब तालाब का बुलबुला सतह पर आता है तो उसका आकार बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, रंगीन टीवी में नीला, हरा, लाल प्रकाश के सहयोग से रंगीन चित्र बनता है। क्या बनता है? रंगीन चित्र बनता है। नेक्स्ट है, म्यांमार देश साउथ एशियाई एसोसिएशन के सदस्य नहीं है। कौन? तो म्यांमार देश साउथ एशियाई एसोसिएशन यानी कि सार्क का सदस्य नहीं है। नेक्स्ट है, मंगल ग्रह पर जल के मौजूद होने का प्रमाण मिला है। कहाँ पर? तो मंगल ग्रह पर जल के मौजूद होने का प्रमाण मिला है। नेक्स्ट, अंग्रेजी उपन्यास the God of Small Things के लेखक अरुंधति राय कौन है? तो अंग्रेजी उपन्यास the God of Small Things के लेखक अरुंधति राय है। नेक्स्ट है, नाम के संस्थापक नेहरू, नासिर और टीटो थे। कौन? तो नाम के संस्थापक नेहरू, नासिर और टीटो थे। नेक्स्ट है, हरिजन सेवक संघ के संस्थापक महात्मा गांधी थे। कौन? तो हरिजन सेवक संघ के संस्थापक महात्मा गांधी थे। नेक्स्ट है, एलिसा जांच का संबंध एड्स से किससे? तो एलिसा जांच का संबंध एड्स से है। अब हम लोग प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल एवं मंदिर के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें हम जानेंगे कि प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल या मंदिर कहाँ पर स्थित है। इसमें एक साइड यहाँ स्थल और मंदिर का नाम दिया हुआ और दूसरे साइड यहाँ पे उसकी स्थिति के बारे में बताया हुआ कहाँ पे स्थित है। तो इसमें फर्स्ट अजंता एवं एलोरा, तो अजंता एवं एलोरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ? औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट है शांति निकेतन, तो शांति निकेतन कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। कहाँ? कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट है विजय स्तंभ, तो विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ राजस्थान में स्थित है। कहाँ? चित्तौड़गढ़ राजस्थान में। नेक्स्ट चार मीनार, तो चार मीनार हैदराबाद में स्थित है। कहाँ? हैदराबाद में।
नेक्स्ट है हम्पी, तो हम्पी कर्नाटक में स्थित है। कहाँ? कर्नाटक में। नेक्स्ट चिल्का झील, तो चिल्का झील उड़ीसा में है। कहाँ है? उड़ीसा में है। नेक्स्ट है एलिफेंटा, तो एलिफेंटा मुंबई में है। कहाँ है? मुंबई में है। नेक्स्ट है गेटवे ऑफ इंडिया, तो गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। कहाँ है? मुंबई में है। नेक्स्ट जामा मस्जिद, तो जामा मस्जिद दिल्ली में है। कहाँ है? दिल्ली में। नेक्स्ट डल झील, तो डल झील श्रीनगर में। कहाँ है? श्रीनगर में। नेक्स्ट है निशांत बाग, तो निशांत बाग श्रीनगर में। कहाँ है? श्रीनगर में। नेक्स्ट शालीमार बाग, तो शालीमार बाग भी श्रीनगर में। कहाँ है? श्रीनगर में है। नेक्स्ट है रॉक गार्डन, तो रॉक गार्डन चंडीगढ़ में। कहाँ है? चंडीगढ़ में है। नेक्स्ट है बुलंद दरवाज़ा, तो बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी में है। कहाँ है? फतेहपुर सीकरी में है। नेक्स्ट है सारनाथ, तो सारनाथ वाराणसी में। कहाँ? वाराणसी में। नेक्स्ट महाबलीपुरम, तो महाबलीपुरम चेन्नई में। कहाँ है? चेन्नई में। नेक्स्ट है हेलीविड, तो हेलीविड बेलूर कर्नाटक में। कहाँ है? बेलूर कर्नाटक में। नेक्स्ट सांची स्तूप, तो सांची का स्तूप भोपाल में है। कहाँ? भोपाल मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट लिंगराज मंदिर, तो लिंगराज मंदिर उड़ीसा में है। कहाँ है? उड़ीसा में। नेक्स्ट सूर्य मंदिर, जिसको काला पैगोडा भी कहा जाता है, कोणार्क उड़ीसा में स्थित है। कहाँ? कोणार्क उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट है दक्षिणेश्वर मंदिर, तो दक्षिणेश्वर मंदिर कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। कहाँ? कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट है सोमनाथ मंदिर, तो सोमनाथ मंदिर गुजरात में। कहाँ? गुजरात में। नेक्स्ट है कैलाश मंदिर, तो कैलाश मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में है। कहाँ? एलोरा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है री बंकेश्वर मंदिर, तो यह नासिक महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ? नासिक महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है महाबलेश्वर मंदिर, तो महाबलेश्वर मंदिर महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ? महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट दिलवाड़ा जैन मंदिर, तो दिलवाड़ा जैन मंदिर माउंट आबू राजस्थान में। कहाँ? माउंट आबू राजस्थान में। नेक्स्ट है ब्रह्मा मंदिर, तो ब्रह्मा मंदिर पुष्कर राजस्थान में। कहाँ? पुष्कर राजस्थान में। नेक्स्ट है होयसलेश्वर मंदिर, तो होयसलेश्वर मंदिर हेलीविड कर्नाटक में। कहाँ? हेलीविड कर्नाटक में। नेक्स्ट है तट मंदिर, तो तट मंदिर महाबलीपुरम तमिलनाडु में। कहाँ है? महाबलीपुरम तमिलनाडु में। नेक्स्ट है रामेश्वर मंदिर, तो रामेश्वर मंदिर तमिलनाडु में। कहाँ है? तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है मीनाक्षी मंदिर, तो मीनाक्षी मंदिर मदुरई तमिलनाडु में। कहाँ है? मदुरई तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है बृहतेश्वर बृहतेश्वर मंदिर, तो बृहतेश्वर मंदिर तंजावुर तमिलनाडु में। कहाँ है? तंजावुर तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है नटराज मंदिर, तो नटराज मंदिर चिदम्बरम तमिलनाडु में। कहाँ है? चिदम्बरम तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है वेंकटेश्वर मंदिर, तो वेंकटेश्वर मंदिर तिरुपति आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ? तिरुपति आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट है स्वर्ण मंदिर, तो स्वर्ण मंदिर अमृतसर पंजाब में। कहाँ है? अमृतसर पंजाब में है। नेक्स्ट है अमरनाथ मंदिर, तो अमरनाथ मंदिर श्रीनगर कश्मीर में। कहाँ है? श्रीनगर कश्मीर में है। नेक्स्ट जगन्नाथ मंदिर, तो जगन्नाथ मंदिर पुरी उड़ीसा में। कहाँ है? पुरी उड़ीसा में है। नेक्स्ट वैष्णो देवी मंदिर, तो वैष्णो देवी मंदिर जम्मू कश्मीर में। कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है। नेक्स्ट ढाई दिन का झोपड़ा, तो ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर राजस्थान में। कहाँ है? अजमेर राजस्थान में है। नेक्स्ट है खजुराहो मंदिर, तो खजुराहो मंदिर छतरपुर मध्य प्रदेश में। कहाँ? छतरपुर मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट कांचीपुरम का मंदिर, तो कांचीपुरम का मंदिर तमिलनाडु चेन्नई में। कहाँ? तमिलनाडु चेन्नई में। नेक्स्ट विलियम फोर्ट, तो विलियम फोर्ट कोलकाता पश्चिम बंगाल में। कहाँ? कोलकाता पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है हवा महल, तो हवा महल जयपुर राजस्थान में। कहाँ? जयपुर जो कि राजस्थान में है। नेक्स्ट है झूलता मीनार, तो झूलता मीनार अहमदाबाद में कहाँ? झूलता मीनार अहमदाबाद में है। अब हम लोग प्रसिद्ध शासकों के मकबरे के बारे में जानेंगे। यहाँ एक साइड शासक है और वहाँ इधर उसका मकबरा का नाम दिया। पहला है बाबर, तो इसका मकबरा का काबुल में कहाँ है? काबुल में। नेक्स्ट अकबर, तो इसका मकबरा सिकंदरा में है, कहाँ? सिकंदरा में। नेक्स्ट जहांगीर, तो इसका मकबरा लाहौर में है, कहाँ? लाहौर में। नेक्स्ट औरंगजेब, तो औरंगजेब का मकबरा दौलताबाद में है, कहाँ? दौलताबाद में। नेक्स्ट है हुमायूं, तो हुमायूं का मकबरा दिल्ली में, कहाँ? दिल्ली में है। नेक्स्ट है शेरशाह, तो शेरशाह का मकबरा सासाराम में है, कहाँ? सासाराम में है। नेक्स्ट है शाहजहाँ, तो शाहजहाँ का मकबरा आगरा में है, कहाँ? आगरा में। नेक्स्ट है बैजू बावरा, तो बैजू बावरा का मकबरा चंदेरी में, कहाँ? चंदेरी में है। अब हम लोग आरआरबी जम्मू कश्मीर में 2002 को पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ओपीईसी तेल निर्यात करने वाले देशों की एक व्यापारिक संस्था है, कौन? तो ओपीईसी तेल निर्यात करने वाले देशों की एक व्यापारिक संस्था है। नेक्स्ट है एका आंदोलन का नेता मुदासी पासी था, कौन? तो एका आंदोलन का नेता मुदा मदासी पासी था। नेक्स्ट है यूएसए का पीट सम्प्रास टेनिस में विश्व का शिखर खिलाड़ी है, कौन? तो यूएसए का पीट सम्प्रास टेनिस का टेनिस में विश्व का शिखर खिलाड़ी है। नेक्स्ट चीन यूएनओ का स्थायी सदस्य है, किसका? तो चीन यूएनओ का स्थायी सदस्य है। नेक्स्ट है भारत में गोवा राज्य का क्षेत्र सबसे छोटा किसका? तो भारत में गोवा राज्य का क्षेत्र सबसे छोटा है। नेक्स्ट मानसून अरबी भाषा का शब्द है, किसका? तो मानसून अरबी भाषा का शब्द है। नेक्स्ट है चाय के लिए उपयुक्त मिट्टी लेटराइट है, कौन? तो चाय के लिए उपयुक्त मिट्टी लेटराइट है। नेक्स्ट है मैटूर बांध तमिलनाडु में स्थित, कहाँ? तो मैटूर बांध तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट है मिट्टी के कटाव का मुख्य कारण जंगलों की कटाई है, क्या है? तो मिट्टी के कटाव का मुख्य कारण जंगलों की कटाई है। नेक्स्ट है मुंद्रा जलप्रपात छत्तीसगढ़ में कहाँ? तो मुंद्रा जलप्रपात छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट है मयूर तख्त यानी कि तख्ते हाउस का संबंध शाहजहां से किससे? तो मयूर तख्त का संबंध शाहजहां से है। नेक्स्ट है Saint Peter's Basilica Vatican City में स्थित कहाँ? तो Saint Peter's Basilica Vatican City में स्थित है। नेक्स्ट है फतेहपुर सीकरी का निर्माण अकबर ने करवाया था, किसने? तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण अकबर ने करवाया था। नेक्स्ट है बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान की प्रधानमंत्री थी, किसकी? तो बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान की प्रधानमंत्री थी। नेक्स्ट है ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था, किसने? तो ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। नेक्स्ट है विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार आज अधिकांश लोगों की मृत्यु तपेदिक रोग से होता है, किससे होता है? तो तपेदिक रोगों से होता है। नेक्स्ट है सार्वजनिक हित याचिका की संकल्पना की शुरुआत अमेरिका में हुई थी, कहाँ? तो अमेरिका में हुई थी।
अब हम लोग आरआरबी दिल्ली मेट्रो में 2002 में पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है, दांतों का डॉक्टर दांत पर प्रकाश संकेंद्रित करने के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग करता है। किसका? तो डॉक्टर अवतल दर्पण का प्रयोग करता है। नेक्स्ट है, बॉयल्स के नियम, बॉयल के नियम नियत तापमान की स्थिति में लागू होता है। कब? तो बॉयल का नियम नियत तापमान की स्थिति में लागू होता है। नेक्स्ट है, पहाड़ों पर पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान पर उबलने लगता है। कब? तो पहाड़ों पर पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान पर उबलने लगता है। नेक्स्ट है, 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व अधिकतम होता है। कब? तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व अधिकतम होता है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित कण होता है। कौन? तो इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित कण होता है। नेक्स्ट है, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा के आने से सूर्य ग्रहण होता है। किसके? तो सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा के आने से सूर्य ग्रहण होता है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में वायरस का संबंध प्रोग्राम से है। किससे? तो कंप्यूटर में वायरस का संबंध प्रोग्राम से है। नेक्स्ट है, हड़प्पा की सभ्यता का संबंध कांस्य युग से है। किससे? तो हड़प्पा की सभ्यता का संबंध कांस्य युग से है। नेक्स्ट है, कावेरी, गंगा और महानदी भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियां कौन? तो कावेरी, गंगा और महानदी भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियां हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर में रक्तचाप एड्रिनल ग्लैंड द्वारा नियंत्रित होता है। किसके द्वारा? तो मानव शरीर में रक्तचाप एड्रिनल ग्लैंड द्वारा नियंत्रित होता है। नेक्स्ट है, कपास, सन तथा जूट रेशेदार फसलें कौन? तो कपास, सन तथा जूट रेशेदार फसलें हैं। नेक्स्ट है, भारत में होम रूल लीग की स्थापना तिलक तथा एनी बेसेंट ने 1916 में की थी। किसने? तिलक तथा एनी बेसेंट ने 1916 में की थी। नेक्स्ट है, चीनी यात्री ह्वेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था। कब? तो चीनी यात्री ह्वेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था। नेक्स्ट है, मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक विकिरण गामा किरणें कौन? तो मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक विकिरण गामा किरणें हैं। नेक्स्ट है, हैजा रोग जीवाणु के कारण होता है। किसके कारण? तो हैजा रोग जीवाणु के कारण होता है। नेक्स्ट है, आँख के पीछे का पृष्ठ दृष्टिपटल कहलाता है। क्या कहलाता है? तो आँख के पीछे का पृष्ठ दृष्टिपटल कहलाता है। अब हम लोग आरआरबी गोरखपुर में 2002 में पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट है, लाल बहादुर की समाधि विजय घाट कहलाती है। क्या कहलाती है? तो लाल बहादुर की समाधि विजय घाट कहलाती है। नेक्स्ट है, भारत में सन 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। कब? तो भारत में सन 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है, एक भारी वस्तु एवं एक हल्की वस्तु को मीनार की चोटी से फेंका जाए तो हवा का प्रतिरोध नगण्य हो तो दोनों वस्तुएं एक साथ जमीन पर पहुंचेगी। कब? तो एक साथ जमीन पर पहुंचेगी। नेक्स्ट है, आगा खां कप का संबंध हॉकी से किससे? तो आगा खां का संबंध हॉकी से है। नेक्स्ट है, समान भार के दो गेंद टकराने से सब से संवेग नियत रहता है। क्या रहता है? तो समान दो गेंद टकराने से संवेग नियत रहता है। क्या रहता है? संवेग नियत रहता है।
नेक्स्ट है, जिम्बाब्वे को दक्षिण रोडेशिया के नाम से जाना जाता है किससे? तो जिम्बाब्वे को दक्षिण रोडेशिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी स्थापित कर नाम दौलताबाद रखा। क्या रखा है? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देव देवगिरी स्थापित कर नाम दौलताबाद रखा। नेक्स्ट है, चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक टेस्ला है। क्या है? चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक टेस्ला है। नेक्स्ट है, यामा के लेखक महादेवी वर्मा कौन? तो यामा के लेखक महादेवी वर्मा है। नेक्स्ट है, हेवी इलेक्ट्रिकल्स का सब संबंध भोपाल से है। किससे? तो हेवी इलेक्ट्रिकल्स का संबंध भोपाल से है। नेक्स्ट है, पायरोमीटर का उपयोग उच्च ताप को मापने में होता है। किसका? तो पायरोमीटर का उपयोग उच्च ताप को मापने में होता है। नेक्स्ट है, तमस की रचना भीष्म साहनी ने की थी। किसने? तो तमस की रचना भीष्म साहनी ने की थी। नेक्स्ट है, राइडर कप गोल्फ खेल से संबंधित किससे? तो राइडर कप गोल्फ खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है, वायु की आर्द्रता मापने के लिए हाइड्रो हाइग्रोमीटर का यंत्र का प्रयोग होता है। किसका? तो वायु की आर्द्रता मापने के लिए हाइग्रोमीटर यंत्र का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है, वर्षा की बूंद पृष्ठ तनाव के कारण गोलाकार होती है। किसके कारण? तो वर्षा की बूंद पृष्ठ तनाव के कारण गोलाकार होती है। अब हम लोग आरआरबी बेंगलोर में 2002 में पूछे गए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट, लोलक की लंबाई चौगुनी होने पर उसका समयावधि दो गुना हो जाती है। क्या होता है? तो जब लोलक की लंबाई चार गुना होगा तो उसका समयावधि दो गुना हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिमालय पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जुको तेवई थी। कौन? तो हिमालय पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जुको तेवई थी। नेक्स्ट है, कर्नाटक का सबसे साक्षर जिला चिकमगलूर है। क्या है? तो कर्नाटक का सबसे साक्षर जिला चिकमंगलूर है। क्या है? चिकमंगलूर है। नेक्स्ट है, डायोड से धारा एक दिशा में बहती है। किसमें? तो डायोड से धारा केवल एक दिशा में बहती है। नेक्स्ट है, सबसे कठोरतम पदार्थ हीरा है। क्या? तो सबसे कठोरतम पदार्थ हीरा है। नेक्स्ट है, द्रव में किसी वस्तु का उत्प्लावन बल वस्तु के भार का पर निर्भर करता है। किस पर? तो द्रव में किसी वस्तु पर उत्प्लावन बल वस्तु के भार पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है, सोना कर्नाटक राज्य में निकाला जाता है। कहाँ? तो सोना कर्नाटक राज्य से निकाला जाता है। नेक्स्ट है, दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि 1780 से चौरासी के बीच हुआ था का अंत मैंगलोर की संधि से हुआ, हुआ था। किससे? तो मंगलोर की संधि से हुआ था। किससे? मंगलोर की संधि से हुआ था। नेक्स्ट, पुर्तगाली यात्री फर्नाओ नुनिज अच्युत देवराय के शासनकाल में विजयनगर आया था। कब? तो अच्युत देवराय के शासनकाल में विजयनगर आया था। नेक्स्ट है, बेलूर यांगची नदी के तट पर है। कब? तो बेलूर यांगची नदी के तट पर है। नेक्स्ट है, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रा किसका? तो प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रा है। नेक्स्ट, भारत में नगर पालिका जल का उपचार क्लोरीन से किया जाता है। किससे? तो भारत में नगर पालिका जल का उपचार क्लोरीन से किया जाता है। नेक्स्ट है, कार्बोरेटर पेट्रोल इंजन में होता है। किससे? तो कार्बोरेटर पेट्रोल इंजन में होता है।
नेक्स्ट, लोकसभा के प्रथम प्रवक्ता जीवी मावलकर थे। कौन? तो लोकसभा के प्रथम प्रवक्ता जीवी मावलकर थे। नेक्स्ट है सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन है जो ओजोन स्तर को प्रभावित करता है। कौन? तो सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन है जो ओजोन स्तर को प्रभावित करता है। नेक्स्ट है चावल में अधिकतम कार्बोहाइड्रेट में पाया जाता है किसमें? तो चावल में अधिकतम कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। नेक्स्ट है विश्व की सबसे ऊंची वैधशाला हानसे में स्थित है। कहाँ? तो विश्व की सबसे ऊंची वैधशाला हानसे लद्दाख में स्थित है। अब हम लोग महत्वपूर्ण अनुच्छेद के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट अनुच्छेद एक, तो अनुच्छेद एक संघ का नाम और राज्य से संबंधित है। किससे? संघ का नाम और राज्य से। नेक्स्ट अनुच्छेद दो, तो अनुच्छेद दो नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना से संबंधित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद बारह से पैंतीस, तो अनु, अनुच्छेद बारह से पैंतीस मूल अधिकार से संबंधित है। किससे? मूल अधिकार से। नेक्स्ट है अनुच्छेद चौदह, तो अनुच्छेद चौदह विधि के समक्ष समानता से संबंधित है। किससे? विधि के समक्ष समानता से। नेक्स्ट है अनुच्छेद सत्रह, तो अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता का अंत से संबंध है। किससे? अस्पृश्यता का अंत से। नेक्स्ट है अनुच्छेद उन्नीस वन का, तो ये प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है। किससे? प्रेस की स्वतंत्रता से। नेक्स्ट है अनुच्छेद इक्कीस, तो अनुच्छेद इक्कीस प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित है। किससे? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से। नेक्स्ट है अनुच्छेद तेईस, तो अनुच्छेद तेईस बाल श्रम निषेध से संबंधित है। किससे? बाल श्रम निषेध। नेक्स्ट है अनुच्छेद चौबीस, तो अनुच्छेद चौबीस बाल श्रम निषेध से संबंधित है। किससे? बाल श्रम निषेध से। नेक्स्ट है अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन, तो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन राज्य के नीति निर्देशक तत्व से संबंधित है। किससे? राज्य के नीति निर्देशक तत्व से। नेक्स्ट है अनुच्छेद चालीस, तो अनुच्छेद चालीस ग्राम पंचायतों का संगठन से संबंधित है। किससे? ग्राम पंचायतों का संगठन से। नेक्स्ट अनुच्छेद इक्कीस का, तो अनुच्छेद इक्कीस का बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा से संबंधित। किससे? बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा से संबंधित है। नेक्स्ट अनुच्छेद इक्यावन का, तो यह मूल कर्तव्य से संबंधित है। किससे? मूल कर्तव्य से। नेक्स्ट अनुच्छेद बावन, तो अनुच्छेद बावन भारत की राष्ट्रपति से संबंधित। किससे? भारत का राष्ट्रपति से संबंधित है। नेक्स्ट अनुच्छेद चौवन, तो अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति का निर्वाचन से संबंधित है। किससे? राष्ट्रपति का निर्वाचन। नेक्स्ट है अनुच्छेद इकसठ, तो अनुच्छेद इकसठ राष्ट्रपति पर महाभियोग से संबंधित है। किससे? राष्ट्रपति पर महाभियोग। नेक्स्ट अनुच्छेद बहत्तर, तो अनुच्छेद बहत्तर राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति से संबंधित है। किससे? समाधान की, राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति। नेक्स्ट है अनुच्छेद पचहत्तर, तो अनुच्छेद पचहत्तर प्रधानमंत्री की नियुक्ति से संबंधित किससे? प्रधानमंत्री की नियुक्ति। नेक्स्ट है अनुच्छेद उनासी, तो अनुच्छेद उनासी संसद का गठन से संबंधित है। किससे? संसद का गठन। नेक्स्ट है अनुच्छेद अस्सी और इक्यासी, तो अनुच्छेद अस्सी इक्यासी राज्य लोक भाषा का गठन से क्या है? राज्य लोकसभा का गठन से है।
नेक्स्ट है अनुच्छेद पचासी, तो अनुच्छेद पचासी लोकसभा का विघटन से किससे है? लोकसभा का विघटन से। नेक्स्ट है अनुच्छेद 108, तो अनुच्छेद 108 संसद का संयुक्त अधिवेशन से संबंधित किससे? संसद का संयुक्त अधिवेशन से। नेक्स्ट है अनुच्छेद 244, तो अनुच्छेद 244 अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों से संबंधित किससे? अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों से। नेक्स्ट है 80, तो अनुच्छेद 280 वित्त आयोग से संबंधित किससे? वित्त आयोग से। नेक्स्ट है अनुच्छेद 324, तो अनुच्छेद 324 निर्वाचन आयोग का उल्लेख से संबंधित किससे? निर्वाचन आयोग का उल्लेख। नेक्स्ट है अनुच्छेद 330, तो अनुच्छेद 330 अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट अनुच्छेद 343, तो अनुच्छेद 343 संघ की राजभाषा से संबंधित किससे? संघ की राजभाषा से। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ बावन, तो अनुच्छेद तीन सौ बावन आपातकाल का प्रावधान से संबंधित किससे? इसमें आपातकाल का प्रावधान है। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान है। क्या है? राष्ट्रपति शासन का प्रावधान है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 360, तो अनुच्छेद 360 में वित्तीय संकट का प्रावधान है। क्या है? वित्तीय संकट का प्रावधान है। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन का प्रावधान है। क्या है? संविधान संशोधन का प्रावधान है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 370, तो अनुच्छेद 370 में जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया है। क्या? जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्राप्त है, जो कि अब हटा दिया गया है। अब हम लोग भारतीय संविधान के प्रमुख भाग के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट भाग वन, तो भाग वन संघ और राज्य के क्षेत्र से संबंधित किससे? संघ और राज्य क्षेत्र से दिया हुआ है भाग एक में। इसमें अनुच्छेद एक से चार आता है। फिर भाग टू, नेक्स्ट भाग टू, तो भाग टू में नागरिकता के बारे में बताया। किसके बारे में? नागरिकता के बारे में, और यह अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में है। नेक्स्ट भाग तीन, तो भाग तीन में मौलिक अधिकार के बारे में बताया है। किसके बारे में? मौलिक अधिकार के बारे में, और इसमें अनुच्छेद बारह से पैंतीस आता है। नेक्स्ट है भाग चार, तो भाग चार में नीति निर्देशक तत्व के बारे में बताया गया है और इसमें अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन आता है। नेक्स्ट है भाग चार का, तो इसमें मूल कर्तव्य के बारे में बताया गया है और यह अनुच्छेद इक्यावन का में आता है। नेक्स्ट भाग आठ, तो भाग आठ में केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट है भाग पंद्रह, तो भाग पंद्रह में निर्वाचन के बारे में बताया गया और ये अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस में आता है। नेक्स्ट है भाग सत्रह, तो भाग सत्रह में राजभाषा के बारे में बताया गया और इसमें यह अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन में आता है। नेक्स्ट भाग अठारह, तो इसमें आपात उपबंध के बारे में बताया गया है और इसमें अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ साठ आता है। नेक्स्ट है भाग बीस, तो भाग बीस में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है और यह अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में आता है। नेक्स्ट मौलिक अधिकार एवं संबंधित अनुच्छेद, तो यहाँ एक साइड अधिकार दिया हुआ और यहाँ उसे संबंधित अनुच्छेद के बारे में बताया गया। इसमें पहला है समता का अधिकार, तो समता का अधिकार अनुच्छेद तीन में समता का अधिकार के बारे में अनुच्छेद चौदह से अठारह में दिया गया है। नेक्स्ट है स्वतंत्रता का अधिकार, तो स्वतंत्रता का अधिकार के बारे में अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में दिया गया है। नेक्स्ट है शोषण के विरुद्ध अधिकार, तो शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस से चौबीस के में दिया गया है। नेक्स्ट है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस में दिया गया है। नेक्स्ट है संस्कृत संस्कृति और शिक्षा का अधिकार, तो संस्कृति और शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद उनतीस से तीस में दिया गया है। नेक्स्ट है संविधान संवैधानिक उपचारों का अधिकार, तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस से पैंतीस में दिया गया है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके बाद और जितने भी रेलवे के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बचे हुए उसको हम आने वाले वीडियो में पार्ट बाय पार्ट अपलोड करेंगे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.